हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। दो मैकबुक्स को आज कंपेयर करने वाला हूं। एक है 15 इंच का MacBook Air M4 और दूसरा है 14 इंचेस वाला MacBook Pro M4। दोनों ही M4 chipset के साथ आते हैं, लेकिन दोनों में प्राइस डिफरेंस अच्छा खासा है। MacBook Air 15 inches वाला जो है, जो बेस वेरिएंट है इसका, ये आता है one lakh twenty four thousand nine hundred rupees का, यानी कि एक लाख पच्चीस हजार रुपए का। और वहीं पे मैकबुक प्रो का जो बेस वेरिएंट आता है वो आता है one sixty nine nine hundred का, यानी कि एक लाख सत्तर हजार रुपए का, जो यहाँ पे आप समझ लीजिए रखा हुआ है। अब यहाँ पे इसके अंदर आपको पांच सौ बारह जीबी की SSD मिलती है मैकबुक प्रो के अंदर, और MacBook Air के अंदर बेस वेरिएंट के अंदर आपको मिलती है टू फिफ्टी सिक्स जीबी की SSD। लेकिन अगर आप इसमें भी टू फिफ्टी सिक्स जीबी की SSD लेते हो तो ये one forty four nine hundred का हो जाता है, वन फोर्टी फाइव का हो जाता है। तब भी इन दोनों के बीच में जो है पच्चीस हजार रुपए का डिफरेंस है। तो क्या पच्चीस हजार रुपए आपको एक्स्ट्रा देने चाहिए MacBook Air M4 15 inches के ऊपर MacBook Pro M4 14 inches के लिए? इस वीडियो में हम चेकआउट करेंगे। एकदम इसका जो टू फिफ्टी सिक्स जीबी variant है उसको मैं इससे कंपेयर नहीं करता कि प्राइस डिफरेंस फिर बहुत यूज हो जाता है और उतने प्राइस डिफरेंस में फिर कंपेरिजन बनता नहीं है, क्योंकि फिर MacBook Air 15 inches के बेस वेरिएंट लेने वाला क्रॉस शॉपिंग नहीं करेगा और इतना ज्यादा पैसा डाल के शायद मैकबुक प्रो के लिए नहीं जाएगा। तो अगर इसका पांच सौ बारह जीबी ले रहे हो और इसका पांच सौ बारह जीबी ले रहे हो, दोनों में से किसके लिए जाना चाहिए आपको, वो चेकआउट करेंगे आज। सबसे पहले बात करते हैं Design, Build क्वालिटी और लुक्स की। देखिए दोनों ही टॉप नॉच Build क्वालिटी के आते हैं। दोनों की Build क्वालिटी जो है बिल्कुल सेम आपको नजर आएगी। दोनों ही एल्यूमिनियम के बने हुए हैं, दोनों पे बड़ा सा एप्पल लोगो है, बहुत ही हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट्स है। दोनों ही के Display जो है या लिड एक हाथ से ओपन अप कर देंगे, बॉटम पार्ट इसका उठेगा नहीं। MacBook Air और मैकबुक प्रो दोनों का Design जो है बिल्कुल फ्लैट है। पहले टेपर्ड वाला एयर का Design आता था, वैसा नहीं है बिल्कुल। और दोनों ही के कॉर्नर जो है राउंड है और बहुत ही अच्छे क्वालिटी के मैकबुक्स दिखते हैं। लेकिन वेट और Dimensions में फर्क है। MacBook Air जो 15 इंचेस वाला है उसका फॉर्म फैक्टर काफी बड़ा है, लेकिन थिकनेस उसकी कम है। वहीं पे मैकबुक प्रो जो है ये छोटा होने के बावजूद इसका वेट जो है 50 ग्राम से ज्यादा है एयर के मुकाबले। दोनों ही डेढ़ किलो के आसपास के मैकबुक्स है, ज्यादा कोई हैवी है नहीं। अब दोनों में आने वाले जो I/O ports है उनको कंपेयर करते हैं तो MacBook Air 15 inches में आपको एक मैगसेफ पोर्ट मिलता है चार्जिंग के लिए, दो थंडरबोल्ट 4 पोर्ट मिलते हैं यूएसबी टाइप सी वाले, और एक three point five mm headphone jack मिलता है। वहीं पे MacBook Pro M4 के अंदर आपको मैगसेफ पोर्ट मिलता है चार्जिंग के लिए, दो थंडरबोल्ट 4 पोर्ट्स मिलते हैं मैगसेफ पोर्ट के बाजू में यूएसबी टाइप सी वाले, उसी के साथ एक हेडफोन जैक मिलता है। ऑपोजिट साइड पे आपको एक एचडीएमआई आउट मिलता है, एक और थंडरबोल्ट 4 पोर्ट मिलता है यूएसबी टाइप सी वाला, और एक एसडी कार्ड स्लॉट भी मिलता है। तो यहाँ पे डेफिनेटली I/O ports के मामले में मैकबुक प्रो में आपको काफी कुछ ज्यादा मिल रहा है। अब यही I/O ports आपको अगर अपने एयर में चाहिए तो आपको एक एक्सटर्नल यूएसबी सी वाला हब लेना पड़ेगा। उसमें भी सेम परफॉर्मेंस आपको नहीं मिलेगा जो कि मैकबुक प्रो के I/O ports में है, क्योंकि ऑब्वियसली ये बिल्ट इन आते हैं और इसमें थोड़ा सा ज्यादा आपको ट्रांसफर स्पीड वगैरह मिलती है, लेकिन फिर भी आप काफी कुछ वो एक यूएसबी हब के साथ कर पाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको पैसे डेफिनेटली ज्यादा देने पड़ेंगे और वो कोई सस्ती चीज नहीं होती। दोनों के Display को कंपेयर करते हैं। MacBook Pro M4 के अंदर आपको 14.2 इंचेस का एक मिनी एलईडी बैकलिट Display मिलता है। ये Display जो है लिक्विड रेटिना XDR Display है। इसमें 1000 निट्स की HDR brightness है, 1600 निट्स की HDR brightness है और 120 हर्ट्ज का एडेप्टिव रिफ्रेश रेट वाली प्रो मोशन टेक्नोलॉजी भी दी गई है। वहीं पे MacBook Air M4 15 inches में आपको 15.3 इंच का Display मिलता है। ये एक लिक्विड रेटिना Display है, इसमें आपको एचडीआर नहीं मिलेगा, इसमें आपको जो ब्राइटनेस है वो 500 निट्स की मिलेगी एचडीआर में, और इसमें रिफ्रेश रेट भी जो है फिक्स्ड है 60 हर्ट्ज पे। Display का रेजोल्यूशन और पिक्सल डेंसिटी भी हायर आपको देखने मिलेगी MacBook Pro M4 के अंदर। तो आपको कोई ऐसा टास्क करना है जिसमें Display बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, आपको वीडियो वॉच करना है, वीडियो एडिट करना है, फोटो एडिट करना है, या कोई भी ऐसा क्रिएटिव काम करना है जिसमें Display बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, तो आपको जाना चाहिए MacBook Pro M4 के लिए। लेकिन अगर आपको वर्ड प्रोसेसिंग करना है, वेब ब्राउजिंग करना है, आपको इस टाइप का कोई काम करना है जैसे एमएस ऑफिस वगैरह या एप्पल का ऑफिस सूट, या आपको कोडिंग भी करनी है, तब भी आपके लिए MacBook Air जो है ये सफिशिएंट रहेगा। इनफैक्ट इसका 15 इंच का Display आपके लिए बेटर भी रहेगा। तो Display की क्वालिटी, Display का पूरी टेक्नोलॉजी के मामले में डेफिनेटली विनर है MacBook Pro M4, लेकिन बाकी आपके काम पे भी बहुत कुछ डिपेंड करता है। Speakers की बात करें तो दोनों में आपको 6 स्पीकर सिस्टम मिलता है, लेकिन स्पीकर की क्वालिटी में कुछ फर्क है या नहीं वो चेक करते हैं, और लाउडनेस में भी। MacBook Pro M4 ने स्कोर किया है 87.3 डेसिबल्स और MacBook Air M4 ने 88.1 डेसिबल यहाँ पे आउटपुट निकाला है। दोनों का स्पीकर की क्वालिटी जो है मुझे सिमिलर लगी, लेकिन आउटपुट जो है वो थोड़ा सा ज्यादा लाउड है MacBook Air 15 inches के अंदर। दोनों ही मैकबुक्स के अंदर आपको 12 मेगापिक्सल के सेंटर स्टेज Camera मिलते हैं, जिसे आप face time call, video conferencing कुछ भी कर सकते हो। दोनों में ही 3 माइक्स दिए हुए हैं। तो आइए इनकी क्वालिटी चेक कर लेते हैं कि किसमें बेटर आती है या दोनों में सेम है। अब दोनों ही के वेबकैम से आप मुझे देख रहे हो, दोनों का जो फेस टाइम Camera एप्पल बोलता है, और दोनों ही के इंटरनल जो माइक्स है, 3 माइक्स है दोनों के अंदर, उससे आप मुझे सुन रहे हो। आपको माइक का सिंबल नजर आ रहा होगा, उस पर आप ध्यान दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा किस मैकबुक से आपको आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी और जो ऑडियो क्वालिटी है माइक्स की वो आप कंपेयर कर सकते हैं इस तरीके से side by side. Same lighting condition है, टेबल पे ही मेरे रखे हुए दोनों मैकबुक्स, और यहाँ पे किस तरीके का यहाँ पे आपको फुटेज मिल रही है, ऑडियो सुनाई दे रही है, ये आपको सब समझ में आ जाएगा। यहाँ पे Keyboard और TrackPad की अगर बात करें, देखिए Keyboard जो है दोनों में आपको एक जैसे ही नजर आएंगे, वेल स्पेस्ड आउट कीज है और काफी जो है अच्छी जगह है। यहाँ पे फुल न्यूमेरिक कीपैड जो है अलग से नहीं दिया गया, किसी मैकबुक में नहीं आता, 16 इंच का लेंगे तो उसमें भी नहीं आता। तो यहाँ पे Keyboard के मामले में तो कोई फर्क नहीं है, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दोनों में सेम है, लेकिन जो फर्क है वो TrackPad के साइज में है, जो कि एयर में बड़ा आता है। बड़ा TrackPad थोड़ा सा बेटर रहता है, थोड़ा सा ज्यादा आपको स्पेस मिलती है अपने फिंगर्स से पूरा जेस्चर नेविगेशन करने के लिए। लेकिन MacBook Pro M4 का भी TrackPad ने मुझे कभी कोई ट्रबल नहीं दिया, ये भी मोर देन इनफ है। तो थोड़ा सा और बड़ा TrackPad चाहिए तो एयर में आपको मिलेगा। अब दोनों की स्पेक्स कंपेयर करती है तो देखिए मैकबुक प्रो के अंदर और MacBook Air के अंदर दोनों ही में M4 chipset है, M4 Pro दोनों में नहीं है, और दोनों ही मॉडल्स के बेस वेरिएंट में आता है सोलह जीबी का रैम, जो कि आप अपग्रेड कर सकते हो अप टू थर्टी टू जीबी। लेकिन स्टोरेज में जैसे मैंने बताया था फर्क है, base variant MacBook Pro M4 का आता है पाँच सौ बारह जीबी के साथ, एयर का आता है टू फिफ्टी सिक्स जीबी के साथ। लेकिन top of the line variant है दोनों के या मैक्सिमम स्टोरेज जो आप जिसके लिए जा सकते हो वो है टू टेराबाइट दोनों ही पे। दोनों में आपको टेन कोर के सीपीयू और टेन कोर के जीपीयू मिलते हैं और दोनों ही के अंदर जो एक्सटर्नल Display सपोर्ट है वो भी दो डिस्प्लेस का है। तो आइए अब इनका परफॉर्मेंस जो है थोड़ा सा कंपेयर करते हैं। दोनों जो मेरे मैकबुक्स है ये वन टीबी वाले वेरिएंट है, यहाँ पे देख सकते हैं आप वन टीबी है, दोनों सोलह जीबी रैम वाले ही है। हालांकि दोनों का बेस स्टोरेज अलग है जैसे मैंने आपको बताया था, और दोनों में जो मेमोरी बैंडविड्थ एप्पल ने दिया है वो है one twenty G B P S की। तो यहाँ पे दोनों के अंदर हम रीड और राइट स्पीड जो है वो चेक करते हैं black magic speed test run करके कि यहाँ पे सेम निकल के आता है या कोई डिफरेंस है प्रो में और एयर में। तो यहाँ पे इसको दो तीन बार चलने देते तो हमको पता चल जाएगा कि क्या है रीड एंड राइट स्पीड। अभी यहाँ पे रीड स्पीड बहुत कम दिखा रहा है, लेकिन वो एक दो बार चलता है तो बराबर जो है वो हो जाता है। अभी यहाँ पे राइट स्पीड आप देखेंगे तो three thousand two hundred M B P S है, यहाँ पे three thousand M B P S है, यहाँ पे थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक भी जा रहा है। यहाँ पे एक बार और इसको रन करने देता हूँ मैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं थ्री थाउजेंड एम बी पी एस के आसपास ही है, तो थोड़ा सा फास्टर है ये राइट में MacBook Pro M4। और वहीं पे रीड स्पीड अगर आप देखेंगे तो उसमें भी स्लाइटली एवर सो स्लाइटली जो है कुछ एम बी पी एस से फास्टर है MacBook Pro M4, लेकिन ऑलमोस्ट सिमिलर ही रिजल्ट निकल के आएगा। अब दोनों मैकबुक्स के ऊपर मैं आपको फाइनल कट प्रो रन करके बताता हूँ। ये MacBook Air 15 इंचेस वाला जो है M4 वाला, इसके अंदर भी स्क्रबिंग एकदम स्मूथ होती है। और जो हमारा मैकबुक प्रो है 14 इंचेस वाला, ये भी M4 है, इसमें भी स्क्रबिंग एकदम आपको स्मूथ देखने मिलेगी, इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो ये जो सेम प्रोजेक्ट है और सेम साइज का है, हर चीज़ें इसके अंदर सेम है, उसको हम रेंडर करेंगे दोनों पे और देखेंगे कितना टाइम लगता है रेंडर होने में। दोनों मैकबुक्स पे आप देख सकते हैं 4.49 जीबी का इसका एक्सपोर्ट साइज है। तो यहाँ पे कितना टाइम लगेगा या क्या डिफरेंस आएगा आपको समझ में आ जाएगा दोनों के अंदर। और यहाँ पे एक स्टॉप वॉच भी मैंने लगाया हुआ है ताकि आपको रिजल्ट पता चल जाए। तो अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए कोई मैक लेते हो तो उसमें क्या डिफरेंस रहेगा आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे दोनों पे एक साथ करते हैं सेव पे क्लिक और हमारा वीडियो रेंडरिंग जो है वो स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि कोई भी बैकग्राउंड टास्क सिवाय जो रेंडर हो रहा है उसके रन यहाँ पे नहीं कर रहा है। तो इसको मैं आपको सामने यहाँ पे रख देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि कोई भी जो है बैकग्राउंड रेंडरिंग वगैरह स्टार्ट नहीं थी इसमें। और यहाँ पे जो भी डिफरेंस रहेगा हमारे सामने कुछ ही देर में आ जाएगा। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देख ही सकते हो दोनों जो है 94% के ऊपर ऑलमोस्ट आ चुके हैं। वही एक परसेंट का फर्क है, एक परसेंट ये फास्ट है, एक परसेंट स्लो है, वो तो क्लिक करने में भी उतना फ़र्क हो सकता है। तो यहाँ पे M4 वाला मैकबुक प्रो लेंगे या MacBook Air लेंगे, जो रेंडर टाइम्स है सेम प्रोजेक्ट के लिए वो सेम ही दोनों के ऊपर रहने वाले। देखिए दोनों एक साथ ही ऑलमोस्ट, मतलब आधे सेकंड का ही फर्क में दोनों ने रेंडर यहाँ पे कर दिया है उस फाइल को। तो वीडियो एडिटिंग के लिए आप इनमें से कोई भी मैकबुक ले सकते हैं। जो फर्क आएगा बस वो यहाँ पे वीडियो के प्लेबैक में इसकी जो क्वालिटी है उसमें आपको फर्क देखने मिल सकता है मैकबुक के डिफरेंट रेजोल्यूशंस की वजह से। अब बैटरी लाइफ की बात करें तो दोनों के अंदर बैटरी लाइफ में फर्क है। MacBook Pro M4 जो है ये 24 आवर्स का वीडियो प्लेबैक दे सकता है आपको अगर आप स्ट्रीम कर रहे हो, और वहीं पे MacBook Air सेम चीज के अंदर 18 आवर्स चल सकता है। तो ज्यादा आपको बैटरी लाइफ चाहिए तो मैकबुक प्रो आपको देगा एयर के मुकाबले। चार्जर MacBook Pro M4 के साथ आपको मिलेगा 70 वॉट्स का, एयर के साथ मिलेगा 35 वॉट्स का, जो कि आप अपग्रेड कर सकते हो। एयर में 70 वॉट्स का सपोर्ट करता है मैक्सिमम और प्रो में 96 वॉट्स का। लेकिन ज्यादा बैटरी लाइफ और फास्टर चार्जिंग आपको अगर चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंस रखता है आपके काम में, तो मैकबुक प्रो के लिए जाना। वायरलेस टेक्नोलॉजी में कोई फर्क नहीं है, दोनों में वाईफाई सिक्स ई है, दोनों में ब्लूटूथ 5.3 है, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है दोनों में। प्राइसिंग और वर्डिक्ट की अगर बात करें दोस्तों तो देखिए यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस जो है सिमिलर मिलता है, लेकिन अगर आपका थोड़ा सा हार्डकोर वाला काम है ना तो आप मैकबुक प्रो के लिए जाना, क्योंकि इसमें इंटरनल फैंस मिलते हैं जो कि इसको कूल करते हैं और थ्रॉटलिंग वगैरह थोड़ा सा कम होगा इसमें। वहीं पे एयर जो है इसका Design फैनलेस है, इसको लाइट भी बनाता है, इतना बड़ा होने के बावजूद भी ये लाइट है। तो इसमें क्या होता है, अगर आप बहुत ही ज्यादा इंटेंसिव टास्क करते हो, वो ग्राफिक इंटेंसिव टास्क हो या सीपीयू इंटेंसिव टास्क हो, तो आपको यहाँ पे थ्रॉटलिंग का इशू आ सकता है। तो आपका वर्कलोड कितना उस पर सबको डिपेंड करता है कि आपको फैनलेस जाना है या फिर फैन वाला Design चाहिए। सेकंड चीज जो मैंने बताया था आपको Display के बारे में, Display के लिए वो एक्स्ट्रा जो आप पैसा दे रहे हो वर्थ इट हो सकता है अगर आपको Display का वैसा सीरियस काम है तो। जैसे हमारे काम में Display का काम है, हम कलर ग्रेडिंग करते हैं, हम वीडियो एडिट करते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा बेटर Display काम का होता है। लेकिन ऐसी बहुत सी हमारी वीडियोस होती है जैसे सॉफ्टवेयर अपडेट की वीडियो, उसमें हमको वो सब चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ती, तो हम वो एयर पे भी बना लेते हैं। या हमारा संडे क्यू एन है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती, हम एयर पे भी वो एडिट कर लेते हैं और हो जाता है आराम से। तो देखिए आपका वर्ड प्रोसेसिंग का काम है, वीडियो एडिटिंग का भी काम है, लेकिन बहुत ही हाई एंड का नहीं या कैमरा कंपेयर वगैरह नहीं कर रहे हो आप, तो आप बिल्कुल जा सकते हैं मैकबुक एयर के लिए। इसमें बड़ा Display आपको बेनिफिशियल रहेगा। और आप आउटडोर में ज्यादा अगर वीडियो एडिट नहीं करते हो या आउटडोर में ज्यादा मैकबुक पे काम नहीं करते हो तब भी अच्छा रहेगा, क्योंकि ब्राइटनेस थोड़ी सी कम है ना इसके मुकाबले मैकबुक प्रो के, तब आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं है अगर आप बाहर काम नहीं करते हो तो। लेकिन अगर आपका सच में हाई एंड का काम है, Display के मामले में जो है आपको बेटर Display चाहिए, आपको एक फैन वाला जो है लैपटॉप चाहिए जो कूल भी अच्छे से करे और उसका परफॉर्मेंस भी जो है आपको अच्छा मिले, तो आपको जाना चाहिए मैकबुक प्रो के लिए, जिसके लिए ज्यादा पैसा देना फिर वर्थ इट रहेगा। लेकिन MacBook Air complete value for money है। डिस्क्रिप्शन में दोनों के लिंक्स है, यहाँ पे आपको वीडियो के अंदर भी उनके लिंक्स नजर आ रहे होंगे, वहां से भी आप परचेज कर सकते हो फ्लिपकार्ट से, या डिस्क्रिप्शन में परचेज कर सकते हो अमेजॉन से। आपको इनमें से कौन सा वैल्यू फॉर मनी लगता है मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताना कि आप एयर के लिए जाना चाहेंगे या प्रो के लिए। उम्मीद करता हूँ आपका काफी ज्यादा कंफ्यूजन मैं क्लियर कर पाया हूँ। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आया लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.